और मैच कराते हैं, कोई ऑप्शन ही नहीं मैच करता है, तो हमें अपनी गलतियों को इम्प्रूव करना है। अब यहाँ देखो एक इलेक्ट्रॉन है, ये बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है यार, ये आ, इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करना, बहुत कम लोग इसको डेप्थ में समझा पाएंगे या समझ पाएंगे इसको, ठीक है। Electron in hydrogen atom passes from the fifth energy level to passes from fifth energy level to ground energy level. चलो फिफ्थ एनर्जी लेवल, पहले इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ से कहाँ ट्रांजिशन हो गया, फिफ्थ से वन में चला गया यार, एनर्जी लेवल फिफ्थ से वन में चला गया। अब velocity of the atom acquired as a result of photon emission, अब जो एटम है उसकी वेलोसिटी निकालना है, समझने की कोशिश करना, इसमें बहुत अच्छी बात है, वो मैं आपको समझाऊंगा। अब देखो यहाँ से फिफ्थ, ये एन टू की वैल्यू हो गई, फिफ्थ में था और कहाँ चला गया एन वन, मतलब लोअर ऑर्बिट एन वन में चला गया। तो यहाँ से देखो पहले की समझ नहीं करना, ये एक न्यूक्लियस है और ये एटम है, ठीक है, ये न्यूक्लियस है और ये एटम है, ये पूरा एटम मान लो, ऐसे एटम मान लो रखा हुआ है, ये ग्राउंड पर ऐसे एटम रखा हुआ है। तो यहाँ से अगर कोई इलेक्ट्रॉन है जो फिफ्थ एनर्जी लेवल में, ये एन फाइव है और ये एन इक्वल टू वन है, बीच में मैं छोड़ देता हूँ ये, तो यहाँ से अगर कोई इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन करता है, समझने की कोशिश करना, तो वो वो क्या करेगा, इस प्रोसेस में एक फोटॉन निकलेगा यार, एक फोटॉन निकलेगा, एक डायरेक्ट ट्रांजिशन हुआ तो एक ही फोटॉन निकलेगा एक ट्रांजिशन में, तो एक फोटॉन निकलेगा, तो उस फोटॉन की अपनी वेलोसिटी है, उस फोटॉन का अपना मोमेंटम है, उस फोटॉन की अपनी वेवलेंथ है, क्योंकि फोटॉन एक पार्टिकल है ये। तो इस फोटॉन की वजह से जो एटम होता है वो अगर एटम पीछे नहीं जाएगा, एटम पीछे रिक्वायर नहीं होगा, तो मोमेंटम कंजर्वेशन फिजिक्स का गलत हो जाएगा, ठीक है। तो अगर कोई आ, आ, मतलब ये है, तो अगर फोटॉन जनरेट हुआ, फोटॉन इधर जा रहा है तो एटम को इधर जाना पड़ेगा, इसको हम बोलते हैं रिक्वायल, रिक्वायल वेलोसिटी, और यही वेलोसिटी यहाँ पूछा जा रहा है, इस वेलोसिटी को मैं नाम दे देता हूँ वी डैश। तो वी डैश क्या है, एटम इधर वी डैश से जाता है, बट अगर आप डेप्थ में, बहुत डेप्थ में पढ़ोगे तो आपको ये बात पता चलेगा कि जनरली हम इसकी वी डैश की बात नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं, हम लोग कैलकुलेट करके देखे हैं, आप भी अगर कभी मौका मिले तो कैलकुलेट करना। जो एटम की जो वेलोसिटी होती है वो बहुत ही कम होती है, एटम की जो वेलोसिटी है बहुत कम होती है, एटम की मोमेंटम बहुत कम होता है, और ये जो फोटॉन है बहुत छोटा पार्टिकल है तो बहुत कम मोमेंटम दे पाता है इसको। तो जो वेलोसिटी वी डैश आती है that is very very less than V, ठीक है। तो momentum of atom is very very less than V. तो 99% केस में हम इस वेलोसिटी को इग्नोर कर देते हैं, नेग्लेक्ट कर देते हैं, पर यहाँ पर ये वेलोसिटी नेग्लेक्ट नहीं करना है, यहाँ पर ये वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है। तो बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। चलो <clears throat> ये क्वेश्चन समझ में आ गया। तो चलो अब अगर हमें ये क्वेश्चन समझ में आ गया तो हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। सबसे पहले अब मोमेंटम कंजर्वेशन लगा देते हैं। अगर ये जो फोटॉन जो निकला, इस फोटॉन की जो मोमेंटम है, ये जो मोमेंटम एटम का P dash must be equal in magnitude, direction में तो अपोजिट होगा, क्योंकि इनिशियली एटम क्या था, रेस्ट में था, तो अगर इनिशियल रेस्ट में था तो फाइन इनिशियल मोमेंटम जीरो था, तो फाइनल जीरो होने के लिए अगर फोटॉन इधर जा रहा तो एटम को इधर जाना पड़ेगा, तो इन दोनों का magnitude momentum P dash P के इक्वल होगा। अब एटम का मोमेंटम, एटम का जो मास है वो दिया होगा यहाँ पे, ये आ, आ, ए, क्या भाई, electron of stationary hydrogen atom pass energy level, energy of the atom required is result of emission. आ, तो यहाँ पर मेंशन नहीं किया है एटम का मास, पर बिना एटम के मास के हम इसको कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। देखो यहाँ पे एम के टर्म में सोल्यूशन है, तो ये मैं एटम का मास मुझे चाहिए, तो एटम का मास मैं एम लेता हूँ, तो इसकी velocity momentum M B dash और इसका मोमेंटम, फोटॉन की मोमेंटम कैसे कैलकुलेट करते हैं, फोटॉन की momentum equal to P equal to H upon lambda, ये आप पढ़ के आए होगे, ठीक है, डी ब्रोगली वेवलेंथ, ठीक, डी ब्रोगली में आया होगा, तो इसकी जो मोमेंटम हो जाएगी एच अपान लैम्डा। तो जो फाइनली हमें वी डैश चाहिए था वो एच अपान एम लैम्डा, तो ये जो सोल्यूशन है वो ही हमारा सही है। बट, uh, लैम्डा के टर्म में सोल्यूशन नहीं है, the solution is not given in the in the term of lambda, तो रिडबर्ग कांस्टेंट और एच के टर्म में है, तो इसका मतलब ये हुआ कि मुझे लैम्डा को रिप्लेस करना पड़ेगा। तो लैम्डा को कैसे रिप्लेस करें, लैम्डा क्या है, तो लैम्डा वह फोटॉन की वेवलेंथ है जो डी साइड जब इलेक्ट्रॉन हुआ तो निकला है, तो उसको हम निकालना हमें पहले से पता है कि वन अपॉन लैम्डा की वैल्यू रिडबर्ग कांस्टेंट और कहाँ से कहाँ तक जंपिंग हुई है, वन में गया है, कहाँ से गया है, और फाइव का स्क्वायर करते हैं, फाइव से गया है, तो यह आ जाएगा twenty four R upon twenty five. इसका मतलब ये हुआ प्यारे बच्चों कि इसका मतलब ये हुआ, यहाँ से मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ, इसका मतलब ये हुआ कि जो वन अपान लैम्डा की जो, हाँ, वन अपान लैम्डा की जो वैल्यू है वो आ जाएगी ट्वेंटी फोर अपान फाइव। तो यहाँ जब मैं रख दूंगा तो मुझे वेलोसिटी भी जो दिखेगी वो आ जाएगा twenty four R H Planck's constant divide कर दूं twenty five M. This is the final solution. तो ये यहाँ से आप देख लेते हैं कि twenty five upon twenty four, H R twenty, twenty four H R divided by twenty five, तो twenty four H R divided by twenty five finally जो है ये हमारा फर्स्ट ऑप्शन मैच कर रहा है, बाकी गलत है। ठीक है, the mass is not mention here, आप नोट कर लेना, मास होना चाहिए। <clears throat>